Hello everyone, welcome to Utkarsh. आप सभी विद्यार्थियों का उत्कर्ष परिवार में स्वागत करता हूं। मैं पवन कुमार पारिक। आज के इस क्लास में विद्यार्थियों वास्तविक संख्या जो हम पढ़ रहे थे चैप्टर वन अध्याय एक, उसमें आज हम और भी नई चीजें जानेंगे। आज का ये जो वीडियो है या आज की जो क्लास है बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है आपके बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से, इसलिए आज जो भी मैं कॉन्सेप्ट बढ़ाता हूं, टॉपिक बताता हूं, उनको आपको अच्छे से समझना है और उन पर जो है पूरा खरे उतरना है, उनकी तैयारी आपको मजबूत कर देनी है, क्योंकि बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण आज की क्लास है। तो आज की क्लास में हम क्या-क्या पढ़ेंगे तो मैं आपको बता देता हूं। यूक्लिड विभाजन प्रमेय का उसे हम आज जानेंगे। उसके अलावा जो महत्वपूर्ण टॉपिक है स्टूडेंट वो है हमारा लसब और मसब ज्ञात करना, उसके बारे में भी आज हम चर्चा करेंगे। अंक गणित की मूलभूत प्रमेय वो भी आज ही जानेंगे। तो सबसे पहले हम आगाज करते हैं इन तीन टॉपिक से जुड़ी हुई जो भी वस्तुएं हैं, जो भी आपके लिए नॉलेज है वो भी मैं आपको बताऊंगा। बेसिक से हम उठ रहे हैं विद्यार्थियों और हम अच्छे से समझ रहे हैं। पहली बात करते हैं अभाज्य संख्याएं। क्या होती है अभाज्य संख्याएं? देखिए, वे संख्याएं जिनमें वे संख्याएं जिनमें एक अथवा स्वयं के अतिरिक्त अन्य संख्याओं का भाग नहीं जाता हो, अभाज्य संख्याएं कहलाती है। यानी वो संख्याएं वो संख्याएं जिनमें केवल एक का भाग जाएगा या स्वयं उसी संख्या का भाग जाएगा, उसे कहते हैं अभाज्य संख्या। जैसे मैं लिखता हूं स्टूडेंट उदाहरण के रूप में, या अभाज्य संख्या मैं लिखना प्रारंभ करता हूं, जैसे स्टूडेंट दो, तीन, पांच, सात, इसको देखिए, इन सभी संख्याओं को आप देखिए, इनको मैं अभी समझाऊंगा और आपको समझना है स्टूडेंट, ध्यान से सुनिए इन सभी संख्याओं को। क्लियर है? ये वो संख्या है, जैसे दो की बात करें तो दो में सिर्फ दो का भाग जाता है या एक का भाग जाता है और किसी भी संख्या का भाग नहीं जाता। उसी तरह जैसे सात की बात करें तो सात की बात करें तो सात में केवल सात का भाग जाता है या एक का भाग जाता है और कोई संख्या ऐसी नहीं है जिसमें सात का भाग पूरा पूरा जाता है। या दूसरे शब्दों में हम ऐसे भी कह सकते हैं, ये सात जो है केवल खुद के पहाड़े में आता है या एक के पहाड़े में आता है और किसी भी संख्या के पहाड़े में नहीं आता। ये सारी अभाज्य संख्याएं हैं। आगे और भी होती है, मैंने 19 तक लिखी, 19 के बाद और 23 जो भी है 29, इस तरह और भी होती है। तो मैं इनके लिए आपको बता देता हूं, जैसे सात है तो सात में सिर्फ सात का भाग जाएगा एक बार, या सात के अंदर एक का भाग जाएगा कितनी बार, सात बार, और कोई संख्याएं नहीं है जिनमें भाग जाता हो, केवल सात में सात का और एक का भाग जाएगा। जैसे तेरह की बात करें तो तेरह में केवल तेरह और एक का भाग जाएगा और किसी संख्या का भाग नहीं जाएगा। ये सारी हमारी क्या है, अभाज्य संख्याएं हैं। क्लियर है? अब बात करते हैं भाज्य संख्याएं। वे संख्याएं इसका उल्टा है, जिसमें जैसे इनमें केवल संख्या और एक का भाग जाता है। इनमें क्या होता है, संख्या और एक का भाग तो जाएगा, उसके अलावा अन्य संख्याओं का भी भाग जाता है। तो वे संख्याएं जिनमें एक अथवा स्वयं के अतिरिक्त अन्य संख्याओं का भी भाग जाता हो वे भाज्य संख्याएं कहलाती है। जैसे मैं उदाहरण से समझाना चाहूंगा स्टूडेंट, उदाहरण के रूप में ध्यान से सुनना। जैसे मैंने लिख दिया विद्यार्थियों कितना, चार लिख दिया, छह लिख दिया, आठ लिख दिया, नौ लिख दिया, दस लिख दिया, बारह लिख दिया, चौदह लिख दिया, ठीक है, पंद्रह लिख दिया, सोलह लिख दिया, अठारह लिख दिया, इसी तरह बीस लिख दिया। ये संख्याएं मैंने ली है, और भी होती है, मैंने अभी इतनी ही संख्याएं ली है। तो इन संख्याओं में ध्यान से सुनना, एक और इन स्वयं संख्या का भाग तो जाएगा, उसके अलावा अन्य संख्याओं का भी भाग जाता है। कैसे, मैं बात करता हूं स्टूडेंट बारह की, तो देखिए आप बारह में बारह के अंदर एक का भाग तो जाएगा ही, बारह के अंदर बारह का भाग तो जाएगा, ये तो क्लियर है। उसके अलावा अब बारह के अंदर आप देखो दो का भी भाग जाता है, बारह के अंदर आप ध्यान से देखो तीन का भी भाग जाता है, बारह के अंदर विद्यार्थियों चार का भी भाग जाता है, बारह के अंदर विद्यार्थियों छह का भी भाग जाता है। तो बारह के देखिए दो, दो के पाड़े में दो छंग बारह, तीन चौक बारह, चार तिया बारह, छह दूनी बारह, बारह एकम बारह, एक के पाड़े में भी बारह जो है बारहवीं बार आएगा। यानी कहने का मतलब है यहां पर केवल दो संख्याएं नहीं, उनके अतिरिक्त संख्याओं का भी भाग जाता है, इसलिए इन्हें भाज्य संख्याएं कहते हैं। यहां जो संख्याएं हैं उनके केवल दो गुणनखंड है। गुणनखंड की मतलब किन किन के पहाड़े में आ रहे हैं। तो हर संख्या, जैसे मैं बोलूं उन्नीस के कितने गुणनखंड है, तो उन्नीस के दो गुणनखंड है, एक तो है एक, एक तो एक है और एक खुद उन्नीस है। क्लियर है? यहां पर क्या है, दो, यहां तो दो ही गुणनखंड है, यहां दो से ज्यादा गुणनखंड है। जैसे बारह के कितने गुणनखंड है, एक दो तीन चार पांच, ठीक है, छह गुणनखंड है, तीन ये तीन ये, छह गुणनखंड है, यानी दो से ज्यादा है। जैसे बात करूं स्टूडेंट अट्ठारह की, तो अट्ठारह देखिए, अट्ठारह एक और अट्ठारह से तो विभाजित है ही, एक के पहाड़े में भी आएगा अट्ठारह के पहाड़े में। अब देखो दो नम अट्ठारह होता है, तीन के पहाड़े में भी तीन छंग अट्ठारह, छह के पहाड़े में भी छह तिया अट्ठारह और नौ के पहाड़े में भी नौ दूनी अट्ठारह। तो इतनी संख्याओं के पहाड़े में आ रहा है कौन, अट्ठारह। तो दो एक ही ऐसी संख्या जो एक और स्वयं से विभाजित हो, उसके अतिरिक्त अन्य संख्याओं से भी विभाजित हो, उन्हें हम क्या कहते हैं, भाज्य संख्याएं। अब बात करते हैं एक की। विशेष पॉइंट ध्यान देवे स्टूडेंट, कुछ विशेष पॉइंट विद्यार्थी सोच रहे होंगे कि सर एक के बारे में आपने जिक्र नहीं किया, तो एक की बात करता हूं, उसके बारे में आपको ध्यान से सुनना है। एक जो है विद्यार्थियों, एक की बात करें तो एक ना तो अभाज्य संख्या है ना ही भाज्य संख्या है। एक के बारे में विशेष पॉइंट क्या याद रखना है, एक ना तो अभाज्य संख्या है ना ही भाज्य, ना तो ये भाज्य है और न अभाज्य संख्या है। क्लियर है? न भाज्य न अभाज्य दोनों में ही शामिल नहीं करना है। ये विशेष पॉइंट है, ध्यान रखना। ये प्रायिकता जो चैप्टर आता है उसमें भी जब प्रायिकता ज्ञात करते इस तरह का केस देते हैं तो याद रखना एक न तो भाज्य में आएगा, न तो भाज्य में न ही अभाज्य, दोनों ही कैटेगरी में एक को शामिल नहीं करते हैं। अब आपको बोल दे कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है, तो आपको कोई भी पूछे सबसे छोटी अभाज्य संख्या वो कौन सी है, दो है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या कोई भी आपको पूछे वो कौन सी है, दो है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या वो कौन सी है, दो है। कोई भी आपको पूछे, क्यों? क्योंकि दो से छोटी संख्या एक जो है वो ना तो भाज्य ना अभाज्य, तो सबसे छोटी अभाज्य कौन सी हुई, दो। उसके अलावा ये जो दो है, बाकी आप अभाज्य संख्याओं को देखिए, दो, तीन, पांच, सात, ग्यारह, ये सारी विषम है। केवल और केवल एकमात्र, एकमात्र दो ऐसी सम संख्या है जो अभाज्य है, बाकी सारी विषम है। केवल दो एक ऐसी संख्या है जो अभाज्य भी है और सम भी है, तो एकमात्र सम संख्या भी है, ठीक है। एकमात्र इसको हम लिख सकते हैं एकमात्र सम अभाज्य संख्या, बाकी सारी अभाज्य संख्याएं विषम है। एकमात्र सम अभाज्य संख्या कौन सी है, आपको कोई पूछे तो आप कह देना दो है। क्लियर है, दो है। ओके स्टूडेंट, तो आपको अभाज्य और भाज्य के बारे में मुझे लगता है पूरी जानकारी हो गई है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला टॉपिक है हमारा सह अभाज्य संख्याएं। सह अभाज्य संख्याएं क्या होती है स्टूडेंट? दो संख्याओं का ऐसा युग्म, युग्म यानी जिसमें दो संख्याएं, जोड़ा, जैसे चप्पल का जोड़ा, किताबों का जोड़ा, दो किताब हो गई, आरीबास आंखों का जोड़ा यानी दो आंख हो गई। तो दो संख्याओं का एक ऐसा युग्म जिनका अभाज्य गुणनखंड केवल एक हो विद्यार्थियों, दो संख्याओं ऐसी हो, दो संख्याएं आपको ज्ञात करनी जिनका अभाज्य गुणनखंड केवल एक हो, उसके अलावा कोई संख्या नहीं हो, तो उसे कहते हैं सहअभाज्य संख्या। जैसे उदाहरण के तौर पे अभी मैं आपको बताऊंगा कि ऐसी संख्याएं कौन सी है जिनका अभाज्य गुणनखंड एक हो। जैसे मैं बात करूं आठ व नौ की, उदाहरण लेते हैं, उदाहरण लिया मैंने आठ व नौ। अब आप इनका बोला अभाज्य गुणनखंड केवल एक है, ध्यान से सुनना। आठ के अभाज्य गुणनखंड करते हैं तो क्या आता है, दो इंटू दो इंटू दो आएगा, और नौ का अभाज्य गुणनखंड क्या आएगा, तीन इंटू तीन आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि ना तो आठ के पहाड़े में नौ आता है, ना नौ के पहाड़े में आठ आता है। और इनके अभाज्य गुणनखंड देखिए, आठ, आठ के अभाज्य गुणनखंड में दो आ रहा है, नौ के अभाज्य गुणनखंड में तीन आ रहा है। तो तीन जो है आठ के अभाज्य गुणनखंड में नहीं है और दो जो है नौ के अभाज्य गुणनखंड में नहीं है। इसका मतलब इनमें कुछ उभयनिष्ठ नहीं है, कुछ कॉमन नहीं है। उभयनिष्ठ का मतलब होता है कॉमन, ठीक है। उभयनिष्ठ वर्ड यूज करूं जहां भी, उभयनिष्ठ मतलब अपन बात करते हैं, उभयनिष्ठ मींस क्या होता है, कॉमन। तो इनके अभाज्य गुणनखंड में कुछ भी कॉमन नहीं है, कुछ भी उभयनिष्ठ नहीं है।
तो ऐसी संख्याओं का जो युग्म होता है इन्हें कहते हैं सहअभाज्य संख्याएं। क्लियर है? और इनका मसब बात करें स्टूडेंट, मसब भी इनका कितना होगा, आपने मसब पढ़ा होगा और मैं आज की क्लास में और डिटेल में बताऊंगा। इनके अभाज्य गुणनखंड में कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है तो इनका मसब कितना होता है, एक होता है, मसब इनका एक होगा। तो ये आठ व नौ कैसी है, सह अभाज्य संख्या है। आठ व नौ कैसी संख्या है स्टूडेंट, सह अभाज्य संख्या है। क्यों? क्योंकि आठ के और नौ के अभाज्य गुणनखंड में कुछ भी समान नजर नहीं आ रहा है तो इनका मसब म, म, मसब यानी महत्तम समापवर्तक एक लिया जाएगा। क्लियर है? क्यों क्यों एक लिया जाएगा? क्योंकि देखो आप इधर इंटू एक लिखोगे और इधर इंटू एक लिखोगे तो देखो दो दूनी चार दूनी आठ, एकम आठ, आठ ही हुआ, तीन तिया नौ एकम नौ, नौ ही हुआ, यानी एक से गुणा किया दोनों के अभाज्य गुणनखंडों में तो कोई चेंजेज नहीं आया, अभी भी कुछ चेंज नहीं आया। इसका भी उत्तर आठ आ रहा, इनका उत्तर नौ आ रहा, और हमें देखो दोनों में समान चीज नजर आ गई, समान संख्या नजर आ गई, कौन सी, एक नजर आई, इसका मतलब इनका मसब एक होगा। आ रही बात समझ में? तो इनमें उभयनिष्ठ एक हुआ, इसलिए आठ व नौ का अभाज्य गुणनखंड समान कौन सा है, एक है। ओके, और आप जानते भी हो कि आठ और नौ जो है दोनों ही संख्याएं एक से विभाजित होती है। मैंने अभी कहा था कि आठ भी एक आ, एक का भाग आठ में दो जाएगा और नौ में भी एक का भाग दो जाएगा, यानी एक का भाग दोनों में जाता है, यानी एक जो है दोनों का उभयनिष्ठ गुणनखंड है। गुणनखंड क्या होता है कि जो जहां जिसमें जिस पहाड़े में संख्याएं आए तो एक के पहाड़े में भी आठ आती है और नौ के नौ जो है वो भी एक के पहाड़े में आता है। दोनों ही संख्या आठ और नौ जो है एक के पहाड़े में आती है, यानी दोनों का गुणनखंड होगा एक, इसलिए दोनों का गुणनखंड है मतलब मसब एक हुआ। एक और उदाहरण से समझते हैं स्टूडेंट, ये पहले इसको लिख देते हैं, ये कैसी संख्या है, सह अभाज्य संख्याएं, सह अभाज्य संख्याएं। क्लियर है? एक और उदाहरण लेते हैं, उससे और आपको क्लियर हो जाएगा। एक और उदाहरण अपन ले लेते हैं, ठीक है। तो सहभाज्य आप पूरा समझ रहे होंगे। एक और उदाहरण लेते हैं, 25 व 26 का उदाहरण लेते हैं। जैसे ये दो संख्याएं हैं, क्लियर है। अब देखना 25 के अभाज्य गुणनखंड करोगे पांच इंटू पांच, पांच इंटू पांच पच्चीस, छब्बीस के करोगे तो आएगा दो एकम दो, दो तेरह, तेरह बार, और कुछ नहीं जाएगा, ठीक है। अब आप देख पा रहे होंगे, देखो 25 के अभाज्य गुणनखंड में 5 आ रहा है जो कि 26 में नहीं है, और 26 के अभाज्य गुणनखंड में 2 और 13 आते हैं जो कि 25 के अभाज्य गुणनखंड में नहीं है। तो इसका मतलब दोनों में कुछ उभयनिष्ठ नहीं है, तो हम एक तो लगा ही सकते हैं। ये अब देखो पांच इंटू पांच पच्चीस एकम पच्चीस, दो तेरह गुणा करेंगे छब्बीस, छब्बीस एकम छब्बीस, तो दोनों में एक नजर आ रहा है, और जो दोनों में नजर आए उसे क्या कहते हैं, महत्तम पर तक, जिसके बारे में भी हम डिटेल में और पढ़ेंगे। और आपने छोटी क्लास में पढ़ा भी होगा, जो दोनों के अभाज्य गुणनखंडों में आए उस उभयनिष्ठ संख्या को हम क्या कहते हैं, मसब कहते हैं। क्लियर है? तो दोनों का गुणनखंड, क्योंकि देखो 25 जो है 25 एक से भी विभाजित होता है, आप देखो 25 का 25 में एक का भाग गया और 26 में भी एक का भाग जाता है, ठीक है, एक का भाग देंगे 26 बार, यानी एक जो है ये एक जो है दोनों का गुणनखंड है। क्लियर है? गुणनखंड मन मतलब हुआ 25 और 26 दोनों ही एक के पाड़े में आते हैं और उसके अलावा कोई संख्या नहीं है जिसमें दोनों संख्याएं आए, केवल और केवल एक के पहाड़े में, इसलिए एक इनका मसफ होगा। और इन संख्याओं को हम क्या कहते हैं, सह अभाज्य संख्याएं। क्या कहते हैं, सह अभाज्य संख्याएं। क्लियर है? ये आगे आपके बहुत ज्यादा काम आएगा, इसलिए इनको ध्यान रखें कि सहअभाज्य संख्याएं क्या होती है, जिनका मसफ एक, और मसफ के बारे में डिटेल में और पढ़ेंगे। अभी बस आप इतना याद रखो, जो दोनों के अभाज्य गुणनखंड में आए, तो आपने देखा दोनों के अभाज्य गुणनखंड में एक आ रहा है, यहां भी दोनों के अभाज्य गुणनखंड में एक आ रहा है। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है हमारा यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। यूक्लिड विभाजन प्रमेय का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है विद्यार्थी, मैं आईएमपी लगा देता हूं, इसको हम अच्छे से समझेंगे, ध्यान से सुनना। यदि A एवं B धनात्मक पूर्णांक है, दो धनात्मक पूर्णांक है A और B, clear है? धनात्मक पूर्णांक आपको मैंने बताया है, पूर्णांक में जो शून्य से बड़े होते हैं वो धनात्मक पूर्णांक। A व B दो धनात्मक पूर्णांक है, तो ऐसे दो, तो दो ऐसे अद्वितीय पूर्णांक Q एवं R इस प्रकार होते हैं कि A बराबर क्या पाया जाता है, BQ plus R, A बराबर BQ plus R पाया जाता है। अभी मैं इसको डिटेल में समझाऊंगा, अभी आप आगे सुनना। अर्थात एक धनात्मक पूर्णांक A को दूसरे धनात्मक पूर्णांक B से विभाजित करने पर भागफल Q और शेषफल R प्राप्त होता है। ठीक है, ये तो इन्होंने बोला। अब इसको और कब समझ में आएगा, जब मैं इसको एक्सप्लेनेशन दूंगा। जैसे मैं एक उदाहरण से समझाता हूं, जैसे आपके आपको बोला छप्पन के अंदर, छप्पन के अंदर नौ का भाग दो, किसी ने आपको कहा छप्पन के अंदर नौ का भाग दो, तो कैसे देंगे स्टूडेंट? नौ का भाग दीजिए, कितनी बार जाएगा? नौ एकम नौ, दो दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, पांच पैंतालीस, नौ छंग हो गई चौवन, छह बार जाएगा, तो नौ छंग कितने हो गए स्टूडेंट? चौवन हो गए, शेष कितना आया? दो। ठीक है, अब ये जो चीज आप देख पा रहे हो ना, मैंने छप्पन के अंदर नौ का भाग दिया, बस ये यूक्लिड विभाजन प्रमेय का है। क्या सर यूक्लिड तो देखिए गणितज्ञ का नाम है, विभाजन यानी भाग दिया, प्रमेय का यानी एक कथन, एक कथन जो कि यह है ए बराबर बी क्यू प्लस आर. अब कैसे सुनना स्टूडेंट, हम जो बचपन में भाग देते थे, ये जो नौ होता था जिसका हम भाग देते हैं वो क्या होता है? भाजक होता है। हम जिसमें भाग देते हैं वो चीज क्या होती है? वो होती है भाज्य। हम जिसमें भाग देते हैं, भाग कितनी बार गया उसे हम क्या कहते हैं? भागफल कहते हैं। और शेष जो बचा, शेष कितना बचा? दो, उसे कहते हैं हम शेषफल। क्लियर है?
मैंने नौ का भाग छप्पन में दिया, छह बार गया, शेष दो बचा। अब इन्हीं को बस यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका में नया नाम दे दिया। जो भाजक है विद्यार्थियों, जो भाजक है उसे बी कह दिया, जो भाज्य है उसे ए कह दिया, जो भागफल है उसे क्यू कह दिया और शेषफल आया उसे आर कह दिया। और कुछ नहीं है। यूक्लिड विभाजन प्रमेय का जो आप बचपन से पढ़ रहे हो ना विद्यार्थी, ये आपने खूब पढ़ा होगा, ये वाली चीज ये आपने पढ़ा होगा कि भाज्य बराबर सदैव क्या होता है, भाज्य बराबर होता है भाजक गुणा भागफल, भाजक गुणा भागफल प्लस शेषफल। ये आपने पढ़ा होगा, खूब पढ़ा होगा कि भाज्य हमेशा प्राप्त करना हो तो भाजक को भागफल से गुणा करो प्लस शेषफल। कैसे सुनना, हमारा भाज्य कितना है, छप्पन है, क्लियर है। भाज्य हमें जिसमें भाग दिया वो छप्पन है, भाजक इंटू भागफल, तो भाजक कितना है, नौ है, भाजक नौ है और भागफल छह है, गुणा करो नौ इंटू छह, ठीक है। भाजक हमने नौ लिया, भागफल छह, प्लस क्या करना है, शेषफल दो, ठीक है, प्लस दो। और आप देख लीजिए नौ छंग चौवन और दो छप्पन हो रहे हैं, यानी ये कथन बिल्कुल सही बैठ रहा है। छप्पन बराबर क्या होता है, नौ इंटू छह चौवन प्लस दो, क्लियर है। ये आपने पढ़ा, बस ये यूक्लिड विभाजन प्रमेय का है। बस इसको अब ये ऐसे लिख दीजिए, ये छप्पन जो है हमारा क्या हो गया, ए हो गया, ठीक है। ये नौ क्या हो गया, जिसका हम भाग देते हैं उसे हमने कहा बी, ठीक है, और जिस कितनी बार गया उसे हमने क्यू कहा और इसे हमने क्या कहा, आर कहा। तो ये देखो बना ए बराबर B into Q, B Q मतलब क्या हुआ, इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं ए बराबर B into Q plus R, ठीक है। तो a बराबर b इंटू क्यू यानी बी क्यू लिख दो सीधा, बी क्यू मतलब b और q गुणा हो रहे हैं प्लस r, बस ये यूक्लिड विभाजन प्रमेय का है। आपको दो संख्याएं दे रखी होगी, जैसे मैंने यहां छप्पन व नौ ली, यहां मैंने क्या ली, नौ व छप्पन, नौ वन छप्पन में मैंने यूक्लिड विभाजन प्रमेय का लगाई। तो आपको कुछ नहीं करना है, दो संख्याएं दे तो छोटी संख्या का भाग बड़ी में दे दो, पर भाग देने के बाद इस तरह रूप में लिख दो a बराबर B Q plus R, clear है, a बराबर बी क्यू प्लस आर रूप में आप लिख दो। अब इसमें दो शर्त ये विद्यार्थी विशेष ध्यान रखनी है, ये जो मेरा आर है ना शेषफल, ये शेषफल विद्यार्थियों हमेशा हमारे भाजक से बड़ा होगा, हमेशा क्या होगा विद्यार्थियों, ये याद रखना, हमारा शेषफल हमेशा जीरो से बड़ा होगा और भाजक से छोटा होगा, हमेशा याद रखना है। शेषफल जो है जिसका हम भाग देते हैं उससे सदैव कम होगा, उसके बराबर भी नहीं हो सकता है। शेषफल हमेशा जिसका हम भाग देंगे उससे कम होगा, लेकिन जीरो से बड़ा होगा और जीरो के बराबर भी हो सकता है। अब ये क्या चीज है सर, ये मैं आपको उदाहरणों के माध्यम से विशेष आपको समझाऊंगा। अभी बस आप ये याद रखिए कि दो संख्याएं दे, छोटी संख्या का भाग बड़ी में दे दो उसके बाद इस रूप में लिख दो, भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। जो बड़ी संख्या है उसे सदैव ए कहना है, बड़ी संख्या को ए कहना है और छोटी संख्या को बी कहना है। तो हमने भाग दे दिया, ए बराबर बी क्यू प्लस आर लिख दिया। ए बड़ी संख्या बी जिसका भाग दिया, भाग कितनी बार गया वो बी क्यू हो गया प्लस शेषफल। अब ये शेषफल जो है हमेशा देखो खुला मुंह किसकी तरफ है, बी की तरफ, भाजक से हमेशा क्या होगा, छोटा होगा, बराबर भी नहीं हो सकता है, लेकिन शेषफल जीरो हो सकता है और जीरो से बड़ा हो सकता है। क्लियर है, जीरो से बड़ा कितना भी हो सकता है, लेकिन शर्त याद रखना भाजक से कम होगा। वो मैं आपको उदाहरणों के माध्यम से अब समझाने वाला हूं कि किस तरह ये जो है शेषफल आपको मैंने अभी बताया जीरो हो सकता है और भाजक जीरो से बड़ा लेकिन भाजक से छोटा। तो मैं कुछ उदाहरण लेता हूं, जैसे मैंने लिया सबसे पहले मैं इक्यासी के अंदर ये तीन उदाहरण लेता हूं। इक्यासी के अंदर तीन का भाग दूंगा, इनमें लगाऊंगा, एक में लगाऊंगा विद्यार्थियों सात के अंदर चार का भाग दूंगा और एक विद्यार्थियों में क्या करूंगा चार के अंदर सात का भाग दूंगा। इन तीन उदाहरणों के माध्यम से यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका को अच्छे से समझेंगे। ठीक है, तो पहली बात करते देखो आपको दो संख्याएं दी, तीन व इक्यासी दी, तो आपने बड़ी संख्या हमारी सदैव क्या होती है ए, और छोटी संख्या क्या होती है बी होती है। ठीक है, तो छोटी संख्या का भाग बड़ी में दो, तो तीन का भाग कितनी बार जाएगा, तीन दूनी छह, शेषफल कितना आया दो, फिर एक उतरेगा, तीन सत्ते कितना आ जाएगा इक्कीस, शेषफल आ गया जीरो। तो यहां आप क्या देख रहे हैं स्टूडेंट, यहां आप क्या देख रहे हैं, यहां आप ये देख रहे हैं कि जिसका भाग दिया बी तो हमें पता है, ये हमें भाग भाज्य भी ए पता है, भाग कितनी बार गया उसे हम क्या कहते हैं क्यू कहते हैं, और शेषफल आर आ गया। अब हमें इस रूप में लिखना है ए बराबर B into Q plus R, A बराबर B into Q plus R. आप इसे एक ट्रिक से भी याद रख सकते हैं, ए बालक क्यों रोवे, ए ए बालक यानी बी हो गया, क्यू मतलब क्यों और आर मतलब रोवे, ए बालक क्यों रोवे, उससे भी आप इस सूत्र को याद रख सकते हैं। ए बराबर बी क्यू प्लस आर रूप में मैं लिखूं तो देखो ए कितना है मेरा, ए है विद्यार्थियों इक्यासी, बी तीन है, भाग दिया था, क्यू कितना है स्टूडेंट, क्यू हमारा है सत्ताईस प्लस शेष फल है जीरो। बस ये हो गया यूक्लिड विभाजन प्रमेय का वाला रूप। क्लियर है स्टूडेंट, सभी को समझ में आ रहा होगा। अब बात करते हैं इसकी, अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, चार और सात की। ठीक है, अब देखो चार का भाग सात में देना है, कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा, शेष कितना आएगा, तीन आएगा। अब इससे आगे भाग नहीं जाएगा, भाग हमारा रुक चुका है क्योंकि चार बड़ा है तीन छोटा, भाग नहीं जा सकता। तो अब हम क्या करेंगे, अब हमारे पास आ चुके हैं ये चार जो आया, ये जिसका हम भाग देते हैं वो बी आ चुका है, जिसमें हमने भाग दिया बड़ी संख्या ए आ गई, ये हमारा क्यू हो गया और ये हमारा आर शेषफल हो गया। क्लियर है? अब हम इस रूप में लिखना चाहते हैं ए बराबर b into Q plus R, तो आराम से लिख सकते हैं बड़ी संख्या सात हो गई, बी कितना हो गया चार हो गया, क्यू हो गया एक प्लस आर, शेषफल कितना हो गया तीन। ठीक है, अब यहां पर भी आपके पास सब कुछ डिटेल आ चुकी है। क्लियर है? A बराबर b into Q plus R रूप में आपने लिख दिया है। अब आगे बात करना स्टूडेंट ध्यान से, अब आगे हम बात करते हैं सात का भाग चार में। अब देखिए यहां इस केस में आप क्या देख रहे हो, जो हमारा a है ये जो होता है इसे b कहते हैं, इसे हम a कहते हैं। तो इन सभी उदाहरणों में मैंने क्या किया, जिसमें भाग दे रहा हूं वो बड़ी संख्या है और भाग जिसका दे रहा हूं वो छोटी है। देखो तीन छोटा है इक्यासी से, चार छोटा है सात से। इस उदाहरण में देखिए बड़ी संख्या का भाग छोटी में दिया जा रहा है, ऐसा भी आ सकता है। तो यहां क्या हो रहा है स्टूडेंट, इस केस में आप ध्यान से देखिए मेरा बी जो है भाजक भाज्य से बड़ा है। अब सात का भाग चार में नहीं जा सकता स्टूडेंट, जाएगा कैसे, बिल्कुल नहीं जा सकता। तो कितनी बार भाग देंगे, जीरो बार। अब यहां कितनी बार आएगा, अब ध्यान से सुनना, यहां चार का भाग सात में दिया, एक बार गया, तो यहां आपने चार एकम चार का गुणा लिखा। इसी तरह यहां भाग दो बार गया तो तीन इंटू दो, तीन दूनी छह यहां लिखा। तो इसी तरह यहां पर क्या लिखेंगे हम, सात इंटू चार, सात का भाग चार में जीरो बार गया तो यहां पर क्या लिखेंगे, इस चार के नीचे सात इंटू जीरो कितना होगा, जीरो होगा। क्लियर है? जैसे यहां चार एकम चार लिखा, यहां तीन इंटू दो का गुणा यहां लिखा, इसी तरह यहां सात इंटू जीरो का गुणा जो कि जीरो होगा वो लिखा, और शेषफल कितना आएगा, चार आएगा। क्लियर है? यहां आर का मान कितना आ गया, चार आ गया और क्यू का मान जीरो आया। और वही रूप आप जानते हो, भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। तो भाज्य क्या है स्टूडेंट, इस बार चार, भाजक है सात, भागफल कितना है जीरो, शेषफल कितना आ गया चार। तो इस रूप को भी आप क्या लिख सकते हो, a बराबर b into Q plus R. इस केस में आपने क्या देखा स्टूडेंट, इस केस में आपने देखा कि मेरा भाजक जो है भाज्य से बड़ा है। अब इन सभी उदाहरणों से कुछ चीजें और क्लियर कर देता हूं, जो मैंने अभी आपके सामने कहा कि शेषफल जो है सदैव शेषफल जीरो से छोटा होगा और जीरो के बराबर हो सकता है, लेकिन भाजक से छोटा होगा। अब आप देखिए इस उदाहरण में यहां शेषफल कितना आया, यहां शेषफल आया मेरा जीरो और भाजक जो भाजक जिसका भाग दिया तीन, तो आप देख रहे हो ये शेषफल जीरो आया, भाजक तीन है, तो शेषफल क्या है हमारे भाजक से छोटा है। क्लियर है? और शेषफल जीरो भी हो सकता है, मैंने बोला इस केस में क्लियर है। इस केस में आप देखो भाजक से तो छोटा ही है, यहां जो आप देख रहे हो विद्यार्थियों तीन से जीरो छोटा होता है। क्लियर है? शेषफल जो है भाजक से छोटा है और जीरो भी है। इस केस में देखिए शेषफल कितना आया, शेषफल तीन आया और भाजक कितना है, चार है। तो आप देख रहे हो, ये अभी भी देख लो, चार जो है तीन से बड़ा होता है, यानी शेषफल भाजक से छोटा है, लेकिन इस बार शेषफल जीरो नहीं है। इस केस में तो शेषफल जीरो था, आपने देखा था। इस केस में जो है शेषफल not equal to zero, शेषफल जीरो नहीं है, शेषफल का मान तीन हो गया, लेकिन अभी भी भाजक से तो छोटा ही होगा। इस केस में देखते हैं शेषफल कितना आया, आर का मान चार आया, ठीक है, जो कि जीरो के बराबर नहीं है, कोई बात नहीं। भाजक कितना है, जिसका हम भाग दे रहे थे वो सात, अभी भी देखो शेषफल जो है भाजक से छोटा है, क्लियर है, ये चार जो है सात से छोटा है। तो आपने मैंने अभी बताया कि शेषफल जो है जीरो हो सकता है और जीरो से बड़ी संख्या तीन हो सकती है, चार हो सकती है, लेकिन भाजक से सदैव छोटी ही होगी, ये हमेशा फिक्स है, बराबर भी नहीं हो सकती। उसके अलावा आपने एक चीज और देखी कि आपके भागफल का मान, भागफल क्यू का मान जीरो भी हो सकता है, क्लियर है। अभी मैं यहां पर भी लिख सकता हूं, एक तो कंडीशन ये लिखी क्यू का मान क्या है, क्यू का मान शून्य हो सकता है, क्यू का मान जीरो और जीरो से बड़ा हो सकता है, क्लियर है। क्यू का मान जीरो भी हो सकता है और जीरो से बड़ा, यानी भागफल जीरो भी हो सकता है और जीरो से बड़ा, क्लियर है। जीरो कब होगा भागफल, जब हम बड़ी संख्या का भाग छोटी में देंगे, भाग जाएगा नहीं तो भागफल क्या होगा, जीरो। तो ये चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए। भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल, इसे यूक्लिड विभाजन प्रमेय का हम कहते हैं, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं कुछ प्रश्नों के माध्यम से। जैसे आपको प्रश्न आया कि निम्नलिखित पूर्णांक युग्मों पर यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका को दर्शाइए। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका क्या होती है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर. तो बस सत्रह व छह है, तो हमेशा क्या करना है, सिंपल संख्या दे तो बड़ी संख्या को तो ए मान लो और छोटी संख्या को क्या मान लो, बी मान लो। बड़ी संख्या में छोटी का भाग दो, तो छह दूनी बारह, शेष कितना आ गया पांच। बस इसको क्यू कह दो, इसको सॉरी आर कह दो शेषफल, इसको आर कह दो और इसको भागफल कह दो, क्लियर है। और इस रूप में लिख दो, कौन से रूप में, ए बराबर b into Q plus R, यानी भाज्य सत्रह बराबर भाजक छह इंटू भागफल है दो प्लस शेषफल पांच। बस ये हो गया यूक्लिड विभाजन प्रमेय का रूप। इनको दर्शाना है 21 व 7 को, तो बड़ी संख्या 21 को ए मान लो और छोटी संख्या 7 को बी मान लो। अब भाग दे दो 21 के अंदर 7 का, तो तीन बार जाएगा पूरा पूरा, शेषफल क्या आ गया जीरो, क्लियर है। तो ये चीज हमारी क्या हो गई, क्यू हो गई और ये आर हो गई। हमें तीन चीजें मिल गई, ए मिल गया, बी मिल गया, क्यू और आर मिल गया। तो ए बराबर क्या होता है, b into Q plus R. तो हमारे लिए क्या हो जाएगा, हमारे लिए 21 बराबर तीन भाजक सात भागफल तीन प्लस शेषफल जीरो। तो इन दोनों प्रश्नों में मैंने यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका को दर्शाया। अब जो हमने कथन शुरुआत में पढ़ा वो होता क्या है वो भी हमें अब समझ में आ जाएगा।
तो यूक्लिड विभाजन प्रमेय का होती क्या है कि ए और बी दो धनात्मक पूर्णांक है। हमेशा हम संख्याएं ले रहे हैं, मैंने अभी ले लेकर बताई आपको, ठीक है। दो पूर्णांक ऐसे होते हैं कि उनके लिए भी ए व बी दो धनात्मक पूर्णांक ऐसे होते हैं कि उनके लिए दो संख्याएं और मौजूद होती है और वो भी अद्वितीय होती है, उनके जैसी कोई दूसरी संख्याएं मौजूद नहीं है। यदि मैं यहां छप्पन और नौ लूंगा, यदि मैं नौ का भाग छप्पन में दूंगा तो हंड्रेड परसेंट भागफल छह ही आएगा और शेषफल दो आएगा, उसके अलावा और कोई नहीं आ सकते। इन दोनों भागफल और शेषफल का स्थान और कोई संख्या ले ही नहीं सकती है। क्लियर है? यदि मैं विद्यार्थी यहां पर देखूं, मैं चार और सात लूं, ए लूं सात और बी लूं चार, दो धनात्मक पूर्णांक लिए तो इनके लिए हंड्रेड परसेंट भागफल एक और शेषफल तीन ही आएगा, उसके अलावा और कोई संख्या नहीं हो सकती, ये दो अद्वितीय पूर्णांक ही होंगे। क्लियर है स्टूडेंट? तो यही चीज बोली है कि यदि दो संख्याएं ए और बी धनात्मक पूर्णांक है, उनके लिए क्यू और आर जो है अद्वितीय होते हैं और उन चारों में किनमें, ए में, बी में, क्यू में और आर में एक संबंध होता है, ए बराबर B Q plus R, A बालक क्यों रोवे, उस सूत्र के माध्यम से संख्याओं को दर्शाना उसी को कहते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। क्लियर है? यानी एक धनात्मक पूर्णांक ए में दूसरे धनात्मक पूर्णांक बी को भाग दो तो भागफल और शेषफल प्राप्त होते हैं और उनमें यह संबंध होता है, इसे कहते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। आगे बढ़ते हैं, अगला है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम या कलन विधि द्वारा महत्तम समापवर्तक ज्ञात करना। क्लियर है? अब देखो ये जो यूक्लिड विभाजन प्रमेय का है, इसके माध्यम से हम संख्याओं का संख्याओं का मसप भी ज्ञात कर सकते हैं। कैसे, सुनना आगे। यूक्लिड विभाजन प्रमेय का द्वारा संख्याओं का मसप कैसे ज्ञात करना है, सुनना। जैसे है a बराबर बी क्यू प्लस आर, ये हमारे है a बराबर बी क्यू प्लस आर, ये हमने पढ़ी यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। ये हमने क्या पढ़ी है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का। ठीक है, a बराबर बी क्यू प्लस आर, ये हमारे लिए क्या हो गई, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का हो गई। अब देखिए स्टूडेंट, इसमें हम एक चीज हम पढ़ते हैं, हमने क्या कहा कि यहां पर एक शर्त दी कि आर का मान सदैव भाजक से कम होगा और जीरो या जीरो के बराबर हो सकता है। लेकिन याद रखना, जब शेषफल, यदि हमारा शेषफल जीरो हो जाए, यदि आपको आर का मान जीरो हो जाए, ये विशेष कंडीशन याद रखना, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम एक प्रोसेस होगा, उस प्रोसेस को मैं अभी समझाऊंगा स्टूडेंट। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम जो है एक प्रोसेस होगा, एल्गोरिथम यानी चरण, स्टेप्स होंगे, उस पूरे स्टेप्स को एल्गोरिथम अंग्रेजी में कहा जाता है। इसमें हम क्या करेंगे, यदि शेषफल हमारा जीरो आ जाए, यदि शेषफल जीरो आ जाए तो उस स्थिति में जो हमारा बी होता है, उस स्थिति में जो बी होता है, यदि शेषफल जीरो आ जाए तो जो हमारा बी यानी जिसे हम भाजक कहते हैं वो क्या होगा, वो मसप हो जाएगा। क्या हो जाएगा? संख्याओं का महत्तम समापवर्तक हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। यदि आपको दो संख्याएं a बराबर बी क्यू प्लस are दे रखा हो और यदि शेषफल जीरो हो, शेषफल आपको जीरो मिल जाए तो हंड्रेड परसेंट जो भाजक होगा वही संख्याओं का, किन संख्याओं का, ए व बी का, ए व बी जो संख्या है उनका मसप होगा, ए व बी का मसप हमारा बी हो जाएगा। कैसे, उदाहरण की मदद से समझते हैं, ठीक है। जैसे मैंने लिया तीन व इक्कीस, ठीक है, तीन व इक्कीस मैं आपको लेता हूं। अब देखिए ये दो संख्या है, इस पर मैं यूक्लिड विभाजन, अभी मैं एल्गोरिथम समझाऊंगा कैसे करना है, अभी आप बस इसको सुनिए। तीन व इक्कीस दो संख्या है। अब आप देखिए इक्कीस के अंदर तीन का भाग देते हैं, सात बार पूरा पूरा जाएगा, शेषफल क्या आ गया, जीरो आ गया। शेषफल जीरो आया तो मैं यदि कैसे लिखूंगा, a बराबर बी क्यू प्लस are रूप में लिखना है, a है इक्कीस, बी है भाजक तीन, भागफल सात प्लस शेषफल जीरो। तो यहां आप क्या देख रहे हो, शेषफल आर का मान जीरो है, शेषफल का मान जीरो है, तो शेषफल जीरो हो तो ये जो संख्या है एक तो इक्कीस और एक तीन, तो तीन व इक्कीस का, तीन व इक्कीस का जो है मसब विद्यार्थियों कितना होगा, तीन व इक्कीस का मसब कितना होगा, इक्कीस होगा। ये आपको याद रखना है। ए व बी का मसब क्या होगा विद्यार्थियों, इक्कीस होगा। ये आपको विशेष ध्यान रखना है। क्लियर है स्टूडेंट? क्यों? क्योंकि सॉरी ए व बी का मसब जो है हमारा बी यानी भाजक होगा, भाजक यानी तीन होगा, ठीक है। ए एक तो हमारा ए कौन है इस केस में, ए है इक्कीस और बी कौन है हमारा भाजक तीन, तो तीन व इक्कीस का मसब कितना होगा, तीन होगा, यानी हमारे ए व बी का बी जो है वो हमारा मसब होगा। ये याद रखना, बस ये चीज आपको याद रखनी है। अब ये आपको डायरेक्ट नहीं करनी, जैसे यहां मैंने डायरेक्ट कर दी तीन और इक्कीस, ठीक है। अब आपको जब भी दो संख्याएं देंगे तो आपको एक एल्गोरिथम स्टेप्स करने, चरण करने, वो मैं आपको अभी समझाऊंगा। चरण के माध्यम से कैसे मसब निकालना है वो आपको मैं समझाऊंगा। जैसे ये सवाल आ गया कि निम्न संख्या युग्म का यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम द्वारा महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए, तो इसको आप अच्छे से समझना। इक्यासी और दो सौ सैंतीस मेरे सामने दो संख्या है, इक्यासी और दो सौ सैंतीस। अब मुझे इनका मसब ज्ञात करना है, वो भी किस माध्यम से, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम, ठीक है। अब आप डायरेक्ट देखकर देखोगे इक्यासी के पहाड़े में दो सौ सैंतीस नहीं आएगा। यदि आप इक्यासी के पहाड़े में इक्यासी का भाग दो सौ सैंतीस में दोगे, आपने दिया इक्यासी का भाग, तो इक्यासी देखो तीन बार करोगे, तीन आठ या चौबीस होगा, दो सौ ज्यादा होगा, ठीक है। इक्यासी का भाग कितनी बार जाएगा, दो बार, दो एकम दो, आठ दूनी सोलह, एक सौ बासठ आएगा, शेष बचेगा सात में से दो गए पांच, तेरह में से छह गए सात, ये बनेगा पचहत्तर। तो आप यहां पे देख पा रहे हो इक्यासी का भाग दो सौ सैंतीस में जाएगा नहीं, शेषफल यहां पर जीरो प्राप्त नहीं हो रहा है। तो अब मैं सब कैसे ज्ञात करेंगे वो चीज मैं आपको समझाऊंगा, तो ध्यान से सुनना है। सबसे पहले आपको क्या करनी, जो दो संख्याएं दे दे इक्यासी और दो सौ सैंतीस, इन पर आप यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका को दर्शाइए। तो सबसे पहले बड़ी संख्या कौन सी है, दो सौ सैंतीस है, ए बराबर दो सौ सैंतीस है तथा बी बराबर क्या है इक्यासी में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का उपयोग करने पर, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से ए बराबर दो सौ सैंतीस तथा बी बराबर इक्यासी में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से। अब आपको क्या करना है, देखो दो सौ सैंतीस के अंदर इक्यासी का भाग दे दो, कितनी बार जाएगा, अभी मैंने तीन बार तो ज्यादा जाता है, अभी बताया तीन एकम तीन आठ या चौबीस ज्यादा होता है, तो भाग कितनी बार जाएगा, दो बार, कितना आएगा दो एकम दो, आठ दूनी सोलह, शेष आएगा पांच और सोलह में से एक बच जाएंगे कितना है, सात बच जाएंगे पचहत्तर। तो भाग नहीं गया। बस आप इसको यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका में कैसे लिखोगे, ये तो हमारा क्या है विद्यार्थियों, बी है, ये हमारा ए है, ये हमारा क्यू और ये आर है, ठीक है। तो ए बराबर क्या होती है, बी क्यू प्लस आर होता है। ए कितना है दो सौ सैंतीस बराबर बी है इक्यासी इंटू भाग कितनी बार गया, दो बार, शेष बचा पचहत्तर। यहां तक लिख दो। जब भी आपको दो संख्याएं दे पूरा स्टेप ध्यान से सुनना। आपको दो संख्याएं दी इक्यासी और दो सौ सैंतीस, आपने क्या किया, छोटी संख्या इक्यासी का भाग दो सौ सैंतीस में दिया, कर लिया। अब शेषफल पचहत्तर आया, आपने a बराबर बी क्यू प्लस आर रूप में लिख दिया। अब आपने क्या देखा, यहां शेषफल जो है r बराबर नॉट इक्वल टू जीरो, यहां शेषफल पचहत्तर आया, जीरो तो नहीं आया, इसका मतलब ये b जो है, ये b मेरा मसब तो नहीं होगा। मसब कब होता है, जब शेषफल जीरो आता है, लेकिन शेषफल कितना आया, पचहत्तर आया, जीरो नहीं आया। तो अब आपको क्या करना है, स्टेप टू लेना है। स्टेप टू में क्या करना है देखना, पहले इधर बताता हूं। अब आप पचहत्तर को बी बना लो, पचहत्तर को क्या बना लो, नया भाजक बना दो। अब पचहत्तर को भाजक बनाएंगे तो सर भाग किसमें देंगे, पचहत्तर का भाग तो दे देंगे। अब ये जो इक्यासी है ना, इसको आप इधर लेके आ जाओ, इक्यासी को इधर लेके आओ। ये जो शेषफल आया पचहत्तर, इसको तो भाजक बना दो और भाग किसमें दो, इक्यासी, जो जिसका पहले भाग दे रहे थे उसमें अब भाग दे दो, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, पचहत्तर तो हमारा क्या हो गया, पचहत्तर तो भाजक हो गया और भाज्य कितना हो गया, इक्यासी। वापिस सुनना, जो पहले चरण का पहले चरण का जो शेषफल था वो अगले चरण में क्या बन गया, भाजक, और पहले चरण में जो भाजक था वो अगले चरण में क्या बन गया, भाज्य। अब भाग दो, 75 का भाग देंगे, 75 एकम 75, शेषफल कितना आएगा स्टूडेंट, 6 आएगा। कितना आएगा, 6। अब भाग दिया, अब ये जो चीज आई इस पर भी यूक्लिड विभाजन प्रमेय का लिखो, ए बराबर इक्यासी कॉमा बी बराबर 75 में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से तो क्या होती है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर होती है। ए कितना है मेरा इक्यासी बराबर बी है 75 इंटू भागफल कितना है एक प्लस शेषफल कितना आया छह, ठीक है। तो ये हमारा अभी भी देखिए आप शेषफल जीरो नहीं आया, शेषफल कितना आया छह आया, शेषफल अभी भी जीरो के बराबर नहीं आया, ये जीरो के बराबर नहीं है, तो ये जो बी है हमारा पचहत्तर ये भी हमारा क्या नहीं होगा, मसप नहीं होगा। मसब कब होगा, जब यहां शेषफल जीरो आएगा। पहले चरण में शेषफल पचहत्तर आया, जीरो नहीं था, दूसरे चरण में शेषफल छह आया, जीरो नहीं था। अब क्या करना है आपको, तीसरा चरण में अब इस शेषफल को अब नए चरण के लिए भाजक बना दो और ये पचहत्तर जो है इसको लेकर आ जाओ किसके अंदर, भाज्य के अंदर। अब छह का भाग पचहत्तर में दो, छह का भाग किसमें देंगे स्टूडेंट, पचहत्तर में देंगे। कितनी बार जाता है देखते हैं। तो देखिए छह एकम जाएगा छह, ठीक है, शेषफल सात में से छह गया एक, अब बचेगा यहां पर पांच, छह का भाग पंद्रह में जाएगा बारह बार, छह दूनी कितना हो जाएगा बारह, शेषफल कितना आ गया तीन आ गया, ठीक है। तो यहां हमने छह का भाग पचहत्तर में दिया, अभी भी शेषफल तीन आया, जीरो नहीं आया। तो हम क्या लिखेंगे स्टूडेंट, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का आपने लिख दी है। तीसरा स्टेप आपने क्या लिया, ए तो लिया आपने, जो पिछले चरण में हमारा क्या था, पिछले चरण में जो भाजक था वो हमारा भाज्य बन गया और शेषफल क्या बन गया, भाजक बन गया। पचहत्तर और छह में आपने पचहत्तर और छह में यूक्लिड विभाजन प्रमेय का लगाई, वो ही देख रहे हैं। ए बराबर पचहत्तर कॉमा बी बराबर छह में यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से तो क्या बनेगा, पचहत्तर बराबर, देखो भाग दिया छह का, कितनी बार गया, छह का भाग गया स्टूडेंट बारह बार, बारह छंग बहत्तर प्लस शेषफल कितना आ गया तीन आया। तो इस, इस स्थिति में भी देखिए अब शेषफल तीन आ रहा लेकिन अभी भी शेषफल जीरो नहीं आया। जब तक शेषफल जीरो नहीं आए इस प्रोसेस को आप रिपीट करते रहिए, ठीक है। तो यहां पर भी देखो शेषफल जीरो नहीं आया तो ये जो है ये वाला जो हमारा भाजक है बी बराबर छह, ये भी हमारा मसप नहीं होगा। अब क्या करेंगे, अब इस तीन का भाग वापस देंगे, ये जो शेषफल आया इसे भाजक बना देंगे, तीन का भाग अब क्या करेंगे इस छह के अंदर देंगे। ये जो हमारा भाजक था पहले भाजक छह था, इसको हम नए चरण में क्या बना देंगे, भाज्य बना देंगे। तो तीन का भाग छह में देंगे, कितनी बार जाएगा, दो बार, शेषफल आएगा जीरो, ठीक है। तो ये चीज अब वापस यहां पर मैं लिख देता हूं, से चौथे चरण में स्टार्ट करता हूं। ए कितना है चौथे चरण के जिसके अंदर भाग दे रहे हैं छह, ए छह तथा बी बराबर कितना है तीन, मैं यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से आपको कुछ नहीं करना है, जब तक शेषफल जीरो नहीं आए आप आगे आगे इस प्रोसेस को बढ़ाइए और इसके आधार पर इधर लिखिए। तो देखो इस प्रोसेस में बड़ी संख्या जिसमें भाग दे रहे हैं वो छह हो गया, भाजक तीन हो गया। अब a बराबर बी क्यू प्लस are वाला सूत्र उपयोग करेंगे तो क्या बनेगा, छह बराबर तीन इंटू दो प्लस शेषफल जीरो। इस स्टेप में आप देखिए पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे चरण में कहीं शेषफल क्या आया है मेरा, आर बराबर जीरो आ रहा है, रिमाइंडर are का मान क्या आ गया, शेषफल जीरो। ठीक है, तो इस स्थिति में आप क्या देख रहे हो, यहां आप क्या देख रहे हो, आर का मान शेषफल जीरो है, अतः हम क्या लिखेंगे, इस चरण का जो भाजक है बी बराबर तीन, अतः हम कौन सी संख्या है, अतः इक्यासी और दो सौ सैंतीस का, इक्यासी और दो सौ सैंतीस का मसब क्या बनेगा अब स्टूडेंट, इनका मसब कितना बनेगा इस चरण का, क्योंकि बाकी चरण में सब जगह क्या हुआ, शेषफल जीरो नहीं आया, केवल इस चरण में शेषफल जीरो आया, तो इस चरण का जो भाजक तीन है वही मेरा क्या बनेगा, मसब बनेगा। क्या बनेगा, मसब बनेगा, यानी मसब तीन होगा। क्लियर है। और आप ऐसे भी अभाज्य गुणनखंड विधि से कर सकते हो, लेकिन आपको बोर्ड में पूरे प्रोसेस से करना है। शुरुआत में जो दो संख्याएं दे, छोटी का भाग बड़ी में दो, ए बराबर बी क्यू प्लस are से दर्शाओ, शेषफल जीरो नहीं आया तो अब आपको क्या करना है, यहां पर देखिए आपको इक्यासी में अब शेषफल का भाग देना है। अभी भी शेषफल जीरो नहीं आया, छह, तो छह का भाग इस पचहत्तर में दे दो। फिर भी शेषफल जीरो नहीं आया, आपका शेषफल तीन आया, तो तीन का भाग इस छह में दे दो। अब शेषफल जीरो आया, जहां शेषफल जीरो आए वहां का भाजक क्या होगा, हमारे जो संख्याएं सवाल में दी है उनका मसप होगा। और ये पूरे जो चरण में कर रहा हूं इसे एल्गोरिथम कहते हैं। एक जो है श्रृंखलाओं का चरण है स्टूडेंट, जहां से हम, जिससे हम मसप ज्ञात कर रहे हैं। तो यूक्लिड विभाजन से कैसे मसप ज्ञात करने हैं आपको मुझे उम्मीद है आ गए होंगे, और जब हम प्रश्नमाला में सवाल करेंगे तो और आप आसानी से समझ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब है विद्यार्थियों अंक गणित की मूलभूत प्रमेय, ये भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अंक गणित की मूलभूत प्रमेय ये क्या कहती है, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना इंपॉर्टेंट है। प्रत्येक भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के एक गुणनफल के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। कोई भी भाज्य संख्या होती है उसे आप अभाज्य संख्याओं के गुणा के रूप में व्यक्त कर सकते हो। यदि अभाज्य गुणनखंडों के क्रम पर ध्यान नहीं दिया जाए तो यह गुणनखंड अद्वितीय होता है। कैसे सुनना आप, जैसे विद्यार्थियों 210 दे रखा आपको, क्या दे रखा 210। अब ध्यान से सुनना स्टूडेंट, अंक गणित की मूलभूत प्रमेय ये 210 दे रखा है, आप इसका अभाज्य गुणनखंड करिए, 210 का अभाज्य गुणनखंड करिए।
ठीक है, तो दो का भाग देंगे तो आएगा 105, फिर तीन का भाग देंगे तीन तिया नौ, एक पांच बार जाएगा, फिर पांच का जाएगा पांच सत्ते पैंतीस, सात एकम सात। तो हमने 210 के अभाज्य गुणनखंड कर दिए। 210 के अभाज्य गुणनखंड क्या है विद्यार्थियों, दो इंटू तीन इंटू पांच इंटू सात। ठीक है, अब मैं आपको कहना चाहूंगा ये जो 210 है ना, ये 210 मेरी भाज्य संख्या है। कैसी संख्या है? भाज्य संख्या है। और इस भाज्य संख्या 210 के आपने जब अभाज्य गुणनखंड किए तो ये आया दो तीन पांच सात। ये चारों, ये देखो दो को देख लो, चाहे तो तीन को देख लो, चाहे तो पांच को देख लो, चाहे तो सात को, ये सारों जो सारी के सारी कैसी संख्या है? अभाज्य संख्या है। ये सारी में से कैसी संख्या है? अभाज्य संख्या है। इसका मतलब क्या हुआ कि कोई भी भाज्य संख्या है, 210 ली मैंने, आप कोई भी उदाहरण के रूप में ले सकते हो, कोई भी भाज्य संख्या है उसको आप अभाज्य संख्या है, ये देखो इन संख्याओं का गुणा करोगे ना, दो तिया छह पंजे तीस, तीस इंटू सात दो सौ दस, यानी इन चारों संख्याओं जो कि चारों कैसी है, अभाज्य संख्याएं। तो किसी भी भाज्य संख्या को आप टुकड़े कर सकते हो अभाज्य संख्याओं के रूप में, और उन अभाज्य संख्याओं का गुणा करोगे तो वही भाज्य संख्या प्राप्त होगी। तो यही चीज है कि किसी भी भाज्य संख्या को अभाज्य संख्याओं के गुणा के रूप में लिख सकते हैं, ये देख लो, ठीक है। और इस गुणा को आप आगे पीछे लिख सकते हो। यदि मैं क्रम पे ध्यान दूं, ठीक है, जैसे मान लीजिए मैंने तीन को आगे लिख दिया, दो को बाद में, फिर सात को आगे ऐसे लिख दिया, या किसी ने ऐसे लिख दिया पांच इंटू सात इंटू तीन इंटू दो, या किसी ने लिख दिया सात इंटू तीन इंटू दो इंटू पांच, कोई भी क्रम, इन संख्याओं के क्रम बदल दिया, कभी दो को आगे कभी पीछे, है चारों वही, देख लो दो तीन पांच सात, दो तीन पांच सात, दो तीन पांच सात, दो तीन पांच सात, है वही संख्या, लेकिन क्रम बदल दो तो भी उत्तर कितना आना है स्टूडेंट, 210 ही आना है। पर इनके अलावा कोई नई संख्या आ गई, आपने सात की जगह नौ लिख दिया, या सॉरी कोई अलग अभाज्य संख्या जैसे ग्यारह लिख दिया, तेरह लिख दिया, तो 210 नहीं आएगा। इसका मतलब है कि किसी भी भाज्य संख्या को आप अभाज्य संख्याओं के गुणा के रूप में लिख सकते हो। और यदि मैं गुणा के क्रम पर ध्यान नहीं दूं, गुणा के क्रम आगे पीछे लिख सकते हो, ध्यान नहीं दो तो ये गुणनखंड जो है अद्वितीय होगा। अद्वितीय नहीं, इन चारों संख्याओं का दो तीन पांच सात कहीं पर भी आगे पीछे लो, इन चारों संख्याओं के अलावा कोई नहीं होनी चाहिए, इनका गुणा हंड्रेड परसेंट दो सौ दस ही होगा। ये चीज होती है अंक गणित की मूलभूत प्रमेय, ये आपको विशेष ध्यान रखनी है। और इस अभाज्य गुणनखंड जो है विद्यार्थियों, हम गुणनखंड वृक्ष के रूप में भी लिख सकते हैं। किस रूप में विद्यार्थियों? गुणनखंड वृक्ष के रूप में भी दर्शा सकते हैं। कैसे, ध्यान से सुनना। जैसे मेरी संख्या थी 210, क्लियर है? तो 210 में विद्यार्थियों सबसे पहले मैंने किसका भाग दिया, 2 का भाग दिया। 210 में 2 का भाग दिया तो कितना आया, 105, क्लियर है? इस 105 में विद्यार्थियों मैंने वापस किसका भाग दिया, 3 का भाग दिया, तो कितना आया विद्यार्थियों, 35 आया। फिर वापस मैंने किसका भाग दिया, 5 का भाग दिया, कितना आया, 7 आया। वापस मैंने इसके अंदर 7 का भाग दिया, कितना आया, 1 आया। जब तक 1 नहीं आए तो आप ऐसे करते रहो, या तो आप बचपन से ऐसे दर्शा रहे हो, ऐसे भी दर्शा सकते हो। जिसका भाग दो वो तो इस तरह नीचे आएंगे, ठीक है, समझ पा रहे हो। 210 का भाग दिया 2 में, फिर 105 है, 105 में 3 का भाग दिया क्योंकि अंकों का योग 6 हो रहा है, फिर 3 का भाग दिया तो आया कितना, 35, फिर 35 में 5 का, फिर 7 का। इसे गुणनखंड वृक्ष कहते हैं। ये तो अभाज्य गुणनखंड है और ऐसे भी कर सकते हो। और ये जो संख्या है ना 2 3 5 7, ये मैं आपको कब से ही समझा रहा हूं, ये मेरी कैसी संख्या है, अभाज्य संख्या है। 2 हो गई या 3 हो गई या 5 हो गई, 7 हो गई, ये अभाज्य संख्या है, ठीक है। तो कुछ नहीं है, ज्यादा कोई लंबी चौड़ी चीज नहीं है, बस ये याद रखना है कि कोई भी भाज्य संख्या हो उसको आप अभाज्य गुणनखंड करते हो तो उसके अभाज्य गुणनखंड में केवल अभाज्य संख्याएं आती है और उन अभाज्य संख्याओं का गुणा वही भाज्य संख्या होती है, ठीक है। अभी एक और सवाल को करते हैं। जैसे बोला 128 को, अब 128 जो है उसके अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में लिखिए, ठीक है। तो आप 128 के अभाज्य गुणनखंड कैसे करोगे, 2 का भाग दोगे 64 बार, 2 का भाग दोगे 32, 2 का भाग दोगे 16, 2 8, 2 4, 2 2 1, क्लियर है। इस तरह इसका आपने अभाज्य गुणनखंड किया। तो 128 के अभाज्य गुणनखंड में केवल एक ही संख्या आ रही है 2, यानी अभाज्य संख्या कितनी आ रही है, 2 आ रही है। आप देख पा रहे होंगे 128 को हम क्या लिख सकते हैं, दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो, सात बार देख लो, एक दो तीन चार पांच छह सात, तो सात बार आपस में गुणा किया, तीन तीन छह। तो ये देख लो 128 के आपने अभाज्य गुणनखंड किए, अभाज्य गुणनखंड किए और उसमें सारी संख्याएं कैसी है, दो ही है और दो कैसी है, अभाज्य, और इन सभी दो का आपस में गुणा 128 होगा। इसे यदि मुझे बोले कि गुणनखंड वृक्ष के जैसे दर्शाओ तो भी दर्शा सकते हो। गुणनखंड वृक्ष के रूप में कैसे दर्शाएंगे सुनना आप, ठीक है। 128 को लिखा हमने, 128 में सबसे पहले किसका भाग दिया हमने, दो का, तो कितना आएगा विद्यार्थियों, चौसठ। फिर वापस किसका देंगे, दो का, तो क्या आएगा, बत्तीस आएगा, ठीक है। फिर वापस दो का देंगे तो क्या आएगा, सोलह आएगा। फिर दो का देंगे तो क्या आएगा, आठ आएगा। फिर वापस दो का देंगे तो क्या आएगा, चार आएगा। फिर वापस हम दो का भाग देंगे तो क्या आएगा, दो आएगा। फिर वापस दो का देंगे तो क्या आएगा, एक आएगा। ये हो गया गुणनखंड वृक्ष, ठीक है। इस तरह लिखो या इस तरह लिखो। आगे बढ़ते हैं।
अगला है विद्यार्थियों, अभाज्य गुणनखंड द्वारा लघुत्तम और महत्तम समापवर्तक ज्ञात करना। अभी तक आप मसप मसप दो बार सुन चुके हो। अब होता क्या है लसप और मसप, उस पर हम डिटेल से पढ़ेंगे। अभाज्य गुणनखंड, इसके भी खूब सवाल बनते हैं, अच्छे से आपको करना है। अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा एलसीएम और एचसीएफ ज्ञात करना। तो पहले बात करते हैं लघुत्तम समापवर्तक की। क्लियर है? होता क्या है लघुत्तम समापवर्तक? तो ध्यान से सुनना है विद्यार्थियों, वह न्यूनतम, न्यूनतम वर्ड कहीं पर भी आए, छोटी से छोटा मान, छोटी से छोटी संख्या, वह न्यूनतम या छोटी से छोटी संख्या जो दी गई संख्याओं से पूर्णतया विभाजित हो, लघुत्तम समापवर्तक कहलाती है। ठीक है, अभी इस परिभाषाओं को मैं जब ये इन तीन संख्याओं का छह, बहत्तर और 120 का मैं लसब ज्ञात करूंगा, वो भी अभाज्य गुणनखंड विधि से, फिर आपको समझाऊंगा ये परिभाषा कहनी क्या चाहती है। तो लघुत्तम समापवर्तक को लसप भी कहते हैं और अंग्रेजी में कहते हैं एलसीएम। ठीक है, ये चीज आपको दोनों क्लियर होनी चाहिए। तो इन सभी का पहले मैं अभाज्य गुणनखंड विधि से अभाज्य गुणनखंड करता हूं। छह का क्या होगा, दो तीन तीन एक। ठीक है, अब बहत्तर का अभाज्य गुणनखंड क्या होगा, दो भाग देंगे छत्तीस बार दो अठारह दो नौ तीन तीन एक। क्लियर है, ये अभाज्य गुणनखंड हो गए बहत्तर के। 120 के अभाज्य गुणनखंड करते हैं, दो साठ दो तीस दो पंद्रह तीन, फिर आएगा पांच, फिर पांच एक। ये हो गए छह, बहत्तर और 120 के अभाज्य गुणनखंड। मैं लिख देता हूं छह के अभाज्य गुणनखंड में दो कितनी बार है, एक, तीन भी एक बार, दोनों की घातें एक एक। बहत्तर के अभाज्य गुणनखंड में दो कितनी बार है, एक दो तीन, तो दो की घात कितनी आ गई, तीन आ गई। तीन कितनी बार है, आपस में दो बार है, तीन की घात दो। और 120 के अभाज्य गुणनखंड में दो कितनी बार है, एक दो तीन, दो की घात तीन आ गया, तीन की घात एक और पांच की घात एक। ठीक है, ये तीनों संख्याओं के मैंने अभाज्य गुणनखंड कर दिए। और ये घातें क्यों लगे विद्यार्थियों, क्योंकि आपको पता है जब भी दो आपस में तीन बार गुणा हो तो उसे लिखते हैं दो की घात तीन। कहीं पर लिखा हो तीन चार बार गुणा हो रहा है, तीन इंटू तीन इंटू तीन इंटू तीन की घात चार। ठीक है, कहीं पर पांच जो है आपस में एम बार गुणा हो रहा है, पांच इंटू पांच इंटू पांच, एम बार गुणा हो रहा है, एम कुछ भी हो सकता है, सात बार, बाईस बार, पैंतालीस बार, पांच इंटू पांच इंटू पांच इंटू पांच इंटू पैंतालीस बार लिखा हुआ है, तो पांच की घात पैंतालीस लगाओगे, एम बार है तो पांच की घात एम लगाओगे। ये चीजें छोटी क्लासों की है, इसलिए मुझे पता है आपको आती होगी, आप टेंथ क्लास के हीरो हो तो आपको टेंथ क्लास की चीजों पर ज्यादा फोकस किया जा रहा है। ठीक है, तो हमने यहां दो तीन बार था इसलिए दो की घात तीन और तीन दो बार गुणा हो रहा तो तीन की घात दो। अब इनका क्या निकालना हमें, लसप निकालना। ठीक है, लसप निकालना लघुत्तम समापवर्तक किन संख्याओं का, उनको आप ऐसे कोष्टक में लिख दो, छह कॉमा बहत्तर कॉमा एक सौ बीस। कोष्टक मतलब कोष्टक में जो संख्याएं लिखी है उनका मैं मसप निकाल रहा हूं, सॉरी लसप निकाल रहा हूं। तो हमेशा याद रखना लसप में आपको देखना है, देखो सबसे पहले दो आ रहा है, एक तो कौन कौन सी संख्या आ रही देखो, अभाज्य गुणनखंड में एक तो दो नजर आ रहा है, एक तीन आ रहा है और एक पांच आ रहा है। इन तीन देखो, दो तीनों में आ रहा है, तीन तीनों में आ रहा है, पांच केवल 120 के अभाज्य गुणनखंड में। तीनों को लिख दो। अब तीनों को पहले लिख दो, दो इंटू तीन इंटू पांच, ऐसे लिख दो आप। और लघुत्तम समापवर्तक है तो आप क्या करो, ज्यादा से ज्यादा बड़ी घात लो। दो की सबसे दो यहां एक बार है, यहां तीन बार है, यहां भी तीन बार है, तो सबसे ज्यादा घात तीन है। तीन की घात देखो, यहां एक है, यहां दो है, यहां एक, तो बड़ी घात दो है तो बड़ी घात ले लो। यानी लसप में हम क्या करते हैं, अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड है उनकी बड़ी घातें लेते हैं। क्लियर है, बड़ी घातें। पांच देखो, पांच यहां और यहां मौजूद नहीं, केवल यहां है, तो उसकी घात एक ले लो। सरल करो, दो की घात तीन कितना होगा, आठ होगा, दो दूनी चार दूनी आठ हो जाएगा। क्लियर है, तीन की घात दो नौ हो जाएगा इंटू पांच, आठ नम बहत्तर, बहत्तर को पांच से गुणा करेंगे, पांच दूनी दस, पैंतीस और एक छत्तीस। तो इन संख्याओं का लसब कितना आ गया, तीन सौ साठ। तो लसब कैसे ज्ञात करना है, आ, आएगा आपके बोर्ड का सवाल है। अभाज्य गुणनखंड कर दो, इस तरह लिख दो, और तीनों जो भी मौजूद है, जो भी संख्या है, भले ही एक इसमें हो, इन दोनों में नहीं है, सबको लिख दो और उनकी बड़ी घातें ले लो और आपस में गुणा कर दो। ये इनका क्या आ जाएगा, लसब। अब बात करते हैं इनका मसब संख्याओं का। अब ये लसब होता क्या है वो मैं आपको समझा देता हूं, ठीक है। जैसे संख्याएं थी छह, बहत्तर और 120, इनका लसब क्या आया, 360 आया। अब परिभाषा पढ़ो, वह छोटी से छोटी संख्या जो दी गई संख्याओं से पूर्णतः विभाजित हो। तो केवल 360 जो है छोटी से छोटी संख्या है जिसमें 6, बहत्तर और 120 तीनों का भाग जाता है एक साथ। 6 का भी भाग जाएगा उसमें 60 बार, बहत्तर का भी भाग जाएगा 5 बार, 120 का भाग भी जाएगा 3 बार। उससे छोटी कोई संख्या नहीं, आप चाहे तो ढूंढ लेना, कोई भी ऐसी संख्या नहीं है जो तीनों से विभाजित हो विद्यार्थियों। इनसे छोटी कोई संख्या नहीं, इससे बड़ी मौजूद हो सकती है, 360 से बड़ी संख्याएं हो सकती है, लेकिन 360 से छोटी संख्याएं कोई नहीं है। 360 से बड़ी, जैसे आपने 720 ले ली तो 720 में भी इन तीनों का भाग जाता है, लेकिन बड़ी खूब सारी मौजूद है, मैं ये कहना चाहता हूं छोटी नहीं है। ओके, अब बात करते हैं विद्यार्थी महत्तम समापवर्तक की। महत्तम समापवर्तक क्या है, वह अधिकतम यानी बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई संख्याओं को पूर्णतया विभाजित करे उसे हम क्या कहते हैं, महत्तम समापवर्तक। क्लियर है, महत्तम समापवर्तक कहते हैं। अब देखिए इस परिभाषाओं को भी पहले अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा इनका मसब निकाल देता हूं, फिर आपको समझाऊंगा। तो पहले हमारे पास तीन संख्याएं चालीस, अभाज्य गुणनखंड करते हैं दो बीस दो दस दो पांच पांच एक।
अगली संख्या है छत्तीस, छत्तीस का होगा दो अठारह दो नौ तीन तीन एक। क्लियर है, ये हो गया। अगला 126 है, उसके अभाज्य गुणनखंड करते हैं दो छह तीन, फिर वापिस भाग देंगे किसका, दो तीन का देंगे तो 21 बार, फिर तीन का सात सात एक। ये हमने इन तीनों पूर्णांक जो तीनों संख्याएं दी उनके अभाज्य गुणनखंड देख लिए। तो 40 के अभाज्य गुणनखंड कितने आ रहे हैं, दो की घात तीन इंटू पांच की घात एक। छत्तीस के अभाज्य गुणनखंड दो की घात दो इंटू तीन की घात दो। एक सौ छब्बीस के अभाज्य गुणनखंड क्या है, दो तो है एक बार, तीन कितनी बार है, दो बार, इंटू सात की घात एक। ठीक है, अब इनका क्या निकालना हमें, मसप निकालना है, महत्तम समापवर्तक। अब ध्यान से सुनना, जिन संख्याओं का निकालना है उन्हें हम क्या करते हैं, कोष्टक में लिख देते हैं। इस तरह आप लिख दो, ठीक है, क्योंकि सवाल की ये तीनों संख्याएं थी मसब के कोष्टक। अब इनका मसब क्या होगा, तो मसब विद्यार्थियों जो तीनों में आए उसी को लेना है। ऐसी कौन सी संख्या जो तीनों में आ रही, दो देखो तीनों में आ रहा, तीन छत्तीस और एक सौ छब्बीस के अभाज्य गुणनखंड में यहां नहीं तो तीन को नहीं लेना है। पांच चालीस में था, इन दोनों में नहीं है। सात एक सौ छब्बीस में, उन दोनों में नहीं है। तो तीनों में केवल दो आ रहा है, तीनों में केवल दो आ रहा है, उसे ले लो और उसकी छोटी घात दो। जैसे लसब में बड़ी घात ली, मसब के अंदर हमेशा याद रखना यानी अभाज्य गुणनखंडों की छोटी घात ली जाती है, तो छोटी घात ले लो। तो दो की घात यहां तीन है, बड़ी है, उससे छोटी दो, उससे छोटी एक, तो दो की घात एक, यानी हम क्या लेंगे, दो लेंगे। इन तीनों संख्याओं का, इन तीनों संख्याओं का मसब कितना होगा स्टूडेंट, दो होगा। ये आपको ध्यान रखना है। यानी अधिकतम बड़ी से बड़ी संख्या दो ऐसी है जो इन तीनों को विभाजित करती है, दो से बड़ी कोई संख्या मौजूद नहीं है। क्लियर है, दो से बड़ी चालीस, छत्तीस और एक सौ छब्बीस, इन तीनों में दो का भाग पूरा पूरा जाएगा। आप देख लो, चालीस में दोगे बीस बार, छत्तीस में दोगे अठारह बार, एक सौ छब्बीस में दोगे तो तिरसठ बार जाएगा। दो से बड़ी कोई संख्या मौजूद नहीं है, दो से छोटी है, दो से छोटी यानी एक में एक का भाग तीनों में जाता है, ठीक है, और कोई नहीं है, दो से बड़ी कोई संख्या नहीं है, बड़ी से बड़ी संख्या केवल दो है जिसका भाग इन तीनों में हम दे सकते हैं, उससे बड़ी संख्या कोई नहीं है, तो इसे कहते हैं मसब। क्लियर है, बस याद क्या रखना, अभाज्य गुणनखंड करने के बाद जो संख्या सभी में उपस्थित हो, उभयनिष्ठ हो, उसकी क्या करो आप, सबसे छोटी घात लो। और जब मैं प्रश्नमाला कराऊंगा तब और डिटेल में इस पर हम चर्चा करेंगे ताकि विद्यार्थियों को कोई समस्या नहीं आए। क्लियर है, तो विद्यार्थियों आज की क्लास में जो है हमने किन किन टॉपिक्स पे चर्चा करी वो आपको विद्यार्थियों को समझ में आ चुका है, अच्छे से समझ में आया है। और भी हम चर्चा करेंगे, अच्छे अच्छे प्यारे रोचक क्वेश्चन लाएंगे, क्योंकि हमारा बेसिक यदि मजबूत है तो हमें प्रश्नमाला को पढ़ने में भी बहुत ही आसान लगेगा और एक मजा सा फील आएगा। ये जो भी मैं पढ़ा रहा हूं इससे आपको अच्छे से लेना है और अच्छे से समझना है, क्योंकि हम दसवीं बोर्ड के विद्यार्थी और हमें ड्रीम हंड्रेड यानी सपना जो है सौ नंबर का करना ही करना है, उसमें कोई जो है अचूक यानी कोई भी समस्या नहीं रखनी है। अब इसमें जो है आगे और भी चीजें हम पढ़ेंगे और इससे संबंधित जो प्रश्नमाला कराऊंगा तब आपको और चीजें क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। आज के लिए इतना ही। स्वस्थ रहे, मस्त रहे।